प्रॉब्लम से सल्यूशन ता, आश्कृता, नो यॉर फेट इन सब पर विशेश चर्चा के लिए हमारे साथ हमारे खास मैमान पनिसल शलेंद्र पाने जी मौझूद है बहुत बहुत स्वागत है आपका पनिजी नुश्कार तो सबसे पहले शुरुआत कलेते हमा सिद्रात्री के बारे में महा नव्मी के बारे में कहा जाता है कि नव्मी तिथी बहुत ही जादा महत्वण हो जाती है और खासतोर से ऐसे लोगों के लिए जो नौदेन अगर विदी विदान से पूजा अर्चना नहीं कर पा रहे हैं त इसको विशेश मानते क्यूं है नव्रात्री की नव्मी तिथी को माता सिद्धिदात्री की उपासना की जाती है सिद्धिदात्री का मतलब समस्त सिद्धियों को देने वाली और ये दर असल देवी का संपून स्वरूप है यानि जो नव दुर्गा हैं माता शैल पुत्री ब्रह्मचारडी, चंद्रगंटा, कूश्मांडा, सकंदमाता, कात्यायनी, कालरात्री और महागोरी उन सबका स्वरूप इनके अंदर समाहित है केवल नवमी तिथी पर अगर आप वास्तव में विधी विधान पूर्वक, माता सिधिदात्री की उपासना करते हैं तो आपको संपूर नवरात्री की उपासना का फल मिलता है नवमी को महा नवमी भी कहते हैं क्योंकि इस तिथी पर शक्ति पूजा की जाती है, विशेश रूप से शक्तियां प्राप्त की जाती हैं और इस शक्ति को प्राप्त करने से निश्चित रूप से विजय की प्राप्ती होती है नवरात्री की नवमी तिथी पर महा सरस्वती की उपासना भी होती है एक तरफ माता सिध्धिदात्री की उपासना दूसरी तरफ भगवान राम की उपासना और तीसरी तरफ मा सरस्वती की उपासना भी होती है जिससे अदभुत विद्या और बुद्धी की प्राप्ती होती है महा नवमी पर लोग बहुत सारे विशेश प्रियोग भी करते हैं और ये विशेश प्रियोग करने से विशेश मनो कामनाएं आप पूरी कर सकते हैं जैसा कि आपको पहले भी बताया कि अगर आपने आठ दिन पूजा नहीं भी की है या आठ दिन आपने साधना नहीं भी की है केवल नवमी तिथी पर अगर आप पूजा उपासना साधना करते हैं तो संपूर नवरात्री का फल आपको मिलता है और नवरात्री की अंतिम तिथी है नौमी तिथी इसलिए इस दिन हवन भी किया जाता है और हवन करने से नवरात्री का फल संपूर होता है नवरात्री की पूजा संपूर होती है और साथी साथ अद्भुत शक्ती भी प्राप्त होती है तो याद रखिए नवरात्री की 9 मी तिथी पर आपको पूज़ा जरूर करनी है, साधना जरूर करनी है, साथी साथ हवन भी करना है ताकि नवरात्री की समपूर्टा हो और समपूर्ण शुबफल आपको प्राप्त हो सके तो कहने को 9 दिन बहुत जादा खास हैं लेकिन अगर आप बीमार हैं या फिर आप स्टूडेंट हैं या फिर भाग दौर बरी जिन्दगी में आप रोज पूजा नहीं कर पा रहे हैं विदी विधान के साथ व्रत नहीं रख पा रहे हैं तो सिध्धिदात्री मा के दिन आप बहुत खास उपाय कर सकते हैं वो हम आपको बताने जा रहे हैं लेकिन सबसे पहले हम समझना चाहेंगे कि मा का जो स्वरूप है वो कैसा है कि सिध्धिदात्री मतलब हर सिध्धि की मा देने वाली तो बहुत ही खास उनका दिन हो जाता है वो वैसे भी शशी देखिए नव विशेश तरह का मानव का संसकार जुड़ा हुआ है अब नव दुर्गा के स्वरूप में माता सिध्धिदात्री का जो स्वरूप है ये अंतिम स्वरूप है और नवा स्वरूप है और जैसा इनका नाम कहता है सिध्धिदात्री सिध्धियों को देने वाली सिध्धियों क एक नाम एशुवर्य भी है इसलिए एशुवर्य भी प्रदान करती हैं यानि इनकी शरण में जाने से आप भौतिक और आध्यात्मिक जीवन की तमाम उपलब्धियां पा सकते हैं क्योंकि ये समस्त वर्दानों को और सिध्धियों को देने वाली हैं इनका जो स्वरूप है ये कमल के पुष्प पर विराजमान हैं कमल के पुष्प पर बैठी हुई हैं और इनके चारो भुजाओं में शंख, चक्र, गदा और पद्म है शास्त्र कहता है कि यक्ष, गंधर्व, किन्नर, नाग, देवी देवता और मनुष्य सब ही इनकी कृपा से ही सिध्धियों को प्राप्त करते हैं एक बात याद रखिए, सिध्धियां देने के मामले में आप पूरा हिंदू वांग में देख लिजिए, दो ही लोगों का उलेख आता है एक देवी शक्ती का, चाहे आप उन्हें सिध्धिदात्री कह लें, चाहे आप माता सीता कह लें और एक उलेख आता है हनुमान जी का अश्ट सिध्धिनवनिधि के दाता, यानि वो भी आपको सिध्धियां दे सकते हैं. इसलिए माता सिध्धिदात्री की उपासना करके आप नवरात्री के नौ दिनों का सम्पूर्ण फल पा सकते हैं, अपनी मनों कामनाओं को पूरा कर सक तो ये दिन बहुत जादा खास हो गया और खास तोर से अगर सभी सिद्धियों का एश्वर्य भी आपने जोड़ा अगर आप प्राप्ति चाहते हैं तो किस तरह से पूजा आचना करनी चाहिए जिससे कि मां का वर्दान हमें मिले कुछ खास विशेश विधान है इसका देख पहले हम यह समझते हैं कि इनकी पूजा से वर्दान मिलते कैसे हैं कौन-कौन से वर्दान आपको मिल सकते हैं पहले वह समझ यह देखिए नवमी तिथी जैसा हम बार-बार आपको समझा रहे हैं कि कोई बात नहीं अगर आपने आठ दिन पूजा नहीं की है नवमी तिथी पर पूजा जरूर करियेगा ताकि नवरात्री का संपूर फल आपको मिले और किसी भी तरह की मानसिक समस्या हो मेंटल डिप्रेशन हो तनाव हो फ्रस्टेशन हो किसी भी तरह की मानसिक समस्या हो या किसी भी तरह की शारिरिक समस्या हो उससे आपको मुक्ती मिल सकती है भी हो सकता है जब आपका शरीर ठीक रहेगा इसलिए अगर आप बीमारियों से सुरक्षित रहना चाहते हैं अपने स्वास्त को बेहतर करना चाहते हैं तो उसके लिए भी माता सिद्धिदात्री की पूजा करनी चाहिए क्योंकि इनके अंदर माता कालरात्री भी समाहित हैं और माता कालरात्री के बारे में हम सब जानते हैं कि वो किसी भी तरह की निगेटिव उर्जा को दूर कर देती हैं तो आपको जीवन में धन, संपत्ति, मानसिक स्वास्त्य, शारीरिक स्वास्त्य, नाम और यश जो भी चाहिए उसके लिए प्रेम से आप माता सिद्धिदा नवरात्री की पूजा करें तो आपके लिए बहुत शुब होगा. मतलब जीवन में जो आपको चाहिए वो मिल सकता है, अगर आप मा की पूजा आर्चना करते हैं तो आप सवाल ये है कि पूजा आर्चना किस विदिविधान के साथ की जाए, कैसे की जाए जो संपन्न मामाने उसे? नॉर्मली होता क्या है सशी? कि लोग नवरात्री में सुबह और शाम पूजा करते हैं, आर्थी करते हैं और उसी को पूजा को संपन्न माल लेते हैं. लेकिन नवरात्री का मतलब होता है नव रातें, यानि रात की पूजा जादा महत्वपून होती है. क्योंकि रात्री का इंपेक्ट जादा है दो ही पूजा है जो रात्री में जादा प्रभावशाली होती है एक नवरात्री और एक शिवरात्री तो अगर आप रात में पूजा करें तो जादा बेहतर होगा बाकी देखिए समय के साथ से आप कभी भी कर लें मा हैं आप कभी भी पूजा कर सकते है मा के सामने एक दीपक जलाईए घी का दीपक या तिल के तेल का दीपक और माता सिध्धिदात्री की पूजा की जाती है मुख्यता कमल के फूलों से या रंग बिरंगे फूलों से तो माता को नौ कमल के फूल अर्पित करें अगर कमल के फूल नहीं है तो आप मानसिक रूप से भी कमल के फूल उनको अर्पित कर सकते हैं इसके बाद माता को नौ तरह के खाद्य पदार्थ भी अर्पित करें और फिर जो देवी का बीज मंत्र है ओम हरींग दुरगाय नमहा ओम, हरींग, दुरगाय, नमहा इस मंतर का जब करें अरपित किये हुए कमल के फूलों को या आपने अगर अलग-अलग रंग बिरंगे फूल अरपित किये हैं तो उन फूलों को लाल वस्तर में लपेट करके अपने पास सुरक्षित रखियेगा अब नवमी तिथी के दिन निर्धनों को भोजन जरूर कराया जाता है तो पहले निर्धनों को भोजन कराएं अगर आपका वरत नहीं है तो पहले स्वयम भोजन करें पहले निर्धनों को भोजन कराएं फिर स्वयम भोजन करें और याद रखें कि अगर आपने नौ दिन का वरत रखा है तो आप नौमी पर भोजन नहीं करेंगे आप दश्मी तिथी पर वरत का समापन करके तब भोजन ग्रहन करेंगे इस आड को स्किप करना तो बहुत मुश्किल है पर लाइफ की प्रॉब्लम्स का सल्यूशन ढूणना आसान प्रॉब्लम्स से सल्यूशन था आप अगर नौ दिन आप वरत रख रहे हैं तो नौवे दिन तक वरत रखने के बाद दसवी को आप पूझिए बिल्कुल अगर आप नौ दिन का वरत रखते हैं तो पूरी नौ रातें बीच जाने दीजिए तब आप दशमी को अपने वरत का समापन या दान वगएरा जो करना है वो करेंगे बहुत सारे लोग होते हैं जो पहली और अश्टमी को वरत रखते हैं तो अगर आप पहली और अश्टमी को वरत रखते हैं तब आप इसका समापन नौमी को करेंगे आपको जो भी दान पुन्य वगारा करना है तब ऐसी स्थिती में नौमी को करना बेहतर होगा और हमारे भगवान कितने सुगम है आपने कहा ना कि मानसिक रूप से अरपित कर दीजिए तो भी वो माना जाएगा अगर मानसिक रूप से अरपित करते हैं फूल भोग जो भी आप मन में सोचें देखी शास्त्र कहता है कि वास्तविक रूप से अरपित करने की तुलना में मानसिक पूजा ज्यादा प्रभावशाली होती है क्योंकि जब आप मानसिक रूप से फूल बना करके अर्पित करेंगे तो इतना असान नहीं है कि आपको मानसिक रूप से फूल तुरंद बन जाए उसमें समय लगेगा और आपका मन पूरी तरह से पूजा में इन्वॉल्व होगा क्योंकि आपका मन चीजों को बनाने में लगा हुआ है। इसलिए शास्त्र बहुत स्पस्ट कहता है कि भौतिक पूजा की तुलना में अगर आप विभिन वस्तुमों से मानसिक पूजा करते हैं या मानसिक रूप से विभिन चीजें देवी देवता को अर्पित करते हैं तो फल आपको जादा और जादा बेहतर प्राप्त होते हैं साथ ही अब हवन के बारे में भी जाना चाहेंगे आपने शुरुवात में कहा कि क्यूंकि नवमी है तो हवन का बड़ा अच्छा विधान है वो कैसे हमें करना चाहिए देखिए नवरात्री पर जब आप हवन करेंगे नवमी पर तो नवरात्री आपकी संपूर्ण हो जाएगे वैसे तो देखिए सशी बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो सब्ता में या नवरात्री में रोज हवन करते हैं तो रोज करते हैं तो कोई हर्ज नहीं है वश्टिमी को भी करें नवमी को भी करें जैसे चाहते हैं व हवन के लिए आप हवन कुंड में लकडी जलाएं आम की लकडी सबसे ज़ादा बढ़िया मानी जाती है वो आप जलाएं पहले पांच बार उसमें घी डालें पहले पांच बार घी की आहूती देंगे और फिर 108 बार हवन सामग्री से आहूती देंगे और उस समय आप बहुत स सारे मंत्रों का प्रियोग कर सकते हैं ओम दुंग दुर्गाय स्वाहा ओम एंग रिंग लिंग चामुंडाय विच्छे स्वाहा या गायत्री मंत्र पढ़के गायत्री मंत्र से भी आप आहूती दे सकते हैं हवन जब समाप्त हो जाए तब आप देवी से कृपा की प्रात्ना करिएगा निश्चित रूप से हवन के साथ नवरात्री संपून होगी लेकिन मैं फिर बता दूँ कि अगर आपने नौ दिन का वरत रखा है तो हवन के बाद आपके वरत का समापन नहीं होगा आपके वरत का समापन दश्मी को ही होगा, नौराते बीटने के बाद ही होगा एक और चीज़ यहां पर पूछना चाहेंगे पंडी जी आपने का ना हवन बहुत जरूरी है सवाल अब यह है कि कि किसी अगर कोई खास मनो कामना है हमारे मन में, तो क्या उसका विधान हवन के लिए अलग रहेगा, उसकी प्राप्ती के लिए उसमें यह होगा सशी कि आप जिस चीज़ से हवन कर रहे हैं, वो चीज़ बदल जाएगी, लकडी वही रहेगी अगनी वही रहेगी, घी वही रहेगा, मंत्र भी वही रहेगी सामग्री बदल जाएगी सामान ने जब आप हवन करते हैं तो हवन सामग्री में आप क्या करते हैं जोव मिलाते हैं बराबर मात्रा में काला तिल मिलाते हैं बराबर मात्रा में घी मिलाते हैं और हवन सामग्री को मिक्स करके तयार कर लेते हैं उसके बाद उसी से प्रात्री में अगर आपको सामान्ने हवन करना है, नौमी को भी करना है तो आप इस तरह से कर सकते हैं। लेकिन अलग अलग तरीके का लाभ लेने के लिए जब लकडियां जल जाती हैं, तो उसमें अलग-अलग आहूती दी जाती है। और अलग-अलग लाब के लिए अलग-अलग आहूती देने से आपको फायदा होता है और किस चीज से कैसे हवन करना है किस लाब के लिए जिससे कि मनो कामना पूर्ण हो सामान में हवन करना है सशी तो हवन सामगरी में जव और काला तिल मिलाएंगे घी मिलाएंगे और उससे हवन करेंगे लेकिन जैसे आर्थिक लाब चाहते हैं आप कि आपको financial फाइदा हो तो आप मखाने से या खीर से हवन करिएगा आहुती 27 बार या 108 बार डालिएगा लेकिन सफेद मखाने से या खीर से हवन करने से आर्थिक फाइदा होता है कर्ज से अगर मुक्ती चाहते हैं तो राई से काली सरसों से हवन करना अच्छा होगा संतान संबंधी अगर कोई समस्या है चाहे संतान की प्राप्ती की हो या संतान के जीवन में कोई दिक्कत हो उसको दूर करना है तो माखन मिश्री से हवन करना बेहतर होगा अगर आप ग्रह शानती चाहते हैं किसी ग्रह की विशेश समस्या आपको परिशान कर रही है तो काले तिल से हवन करना आपके लिए बेहतर होगा सब का कल्यान चाहते हैं मेरा भी कल्यान हो, दुनिया का भी कल्यान हो परिवार का भी मंगल हो तो काले तिल, जव और हवन सामगरी मिला करके इस मिक्स चिचर से आप हवन करिएगा आपके लिए बहुत शुब रहेगा कोई खास चीज जिसका हमें बहुत खयाल लखने की जरूरत हो इस दोरान क्योंकि नौ दिन में बहुत सारे लोग हैं जो नहीं जानते कि विधान क्या है कैसे पूजा करनी है कई बार मैंने कहा रहा है कि कुछ स्टूडिंस हैं कुछ बुजुर्ग हैं कोई बीमार है वो कैसे मा को प्रसंद कर सकता है और लाब ले सकता है सशीन नवरात्री में दो चीजों पर बहुत ध्यान देना चाहिए एक आपको मध्यरात्री की पूजा जरूर करनी है मिद नाइट में पांच मिनट दस मिनट निकाल करके आप पूजा जरूर कर लीजिए आपके लिए बहुत अच्छा होगा दूसरा आपका आहार क्या है देखिए जो वरत रखते हैं वो तो सात्विक भोजन करेंगे ही या फल खाएंगे या जल पिएंगे वो सात्विक्ता मैंटेन करते हैं सामाने तह लेकिन जो वरत नहीं रखते हैं वो कहते हैं कि भाई में वेजिटेरियन खाता हूँ 9 दिन नौनवेज नहीं खाता हूँ स्याम के समय अगर मध्धिरात्री में कर पाएं तो मध्धिरात्री के समय में और एक बात का ध्यान रखिए कि देखिए नवरात्री हमारे परंपरा में इसलिए है क्योंकि हम इस्त्री को देवी मानते हैं और ये मानते हैं कि दुनिया का सारा धन देवी के पास है यानि मालक् तो भी शक्ति है एश्वर यह संपन्नता है वो इस्त्री की वज़से है इसलिए पूजा करिए और साथ में आपके घर में जो महिला है इस्त्री है उसका भी सम्मान करिए समाज में जो महिला इस्त्री है उसका भी सम्मान करिए तब जाकर चीजें आपके लिए बहुत शुब तो हो पाएंगी यह बहुत अच्छा मैंसेज आपने दिया है सच में मा मतलब तभी खुश होगी कोई खास मंत्र जिसका 9 दिन हम जाब कर सके मानसिक तोर पर खास तोर से अगर हम बैठ कर पूजा ना कर पाएं तो कोई चोटा मंत्र खास मंत्र जो हम लगातार जाब जिसका क कश्ट कटते हैं प्रारब्ध का प्रभाव कम हो जाता है तो अगर आप देवी का नाम जपना चाहते हैं तो देवी का नाम भी एक मंत्र है दुर्गा दुर्गति नाशिनी दुर्गति नाशियते इति दुर्गा तो जो दुर्गति को दूर कर दे आपके वल दुर्गा द और अगर आपको बहुत शक्ती चाहिए, बहुत उर्जा की जरूरत है, आपको लगता है कि संकट बड़ा है और ताकत चाहिए, तब आप ओम एंग रींग लींग चामुंडाय विच्चे, इस मंतर का जितना जादा से जादा आप चलते फिरते जब करते रहेंगे, उतना ही जादा आपके लिए शुब होगा. जितना हो सके उससे दूर रहें, और ऐसे कोई छोड़ छोड़ एहतियात हम सब आम जनों के लिए. देखिए, पहली बात ही है कि मा से हर बच्चे का जुड़ाओ बहुत जादा होता है. इसी लिए हमने इश्वर को मा के रूप में प्रकट किया, मा के रूप में हम इश्वर की पूजा करते हैं. और देखिए, माता की जब आप पूजा करते हैं, तो आपको सिर्फ सात्विक्ता का ध्यान देना है. क्योंकि मा रूल्स और रेगुलेशन्स के चक्कर में नहीं पड़ेंगी, वो केवल आपकी भक्ती और आपकी भावना के आधार पर चलेंगी. तो एक तो आपका आहार सात्विक हो, आपके विचार सात्विक हो, और महिलाओं के साथ, इस्त्रियों के साथ आपका व्यवहार बेहतर हो. अगर इन चीजों का आप ध्यान रखें और माता के प्रती समर्पित हों उनके नाम का निरंतर जब करते रहें तो आप अपनी कोई भी मनो कामना पूरी कर सकते हैं बहुत बहुत शुक्रिया इतनी खास जानकारिया हमारे दर्शकों को पहुचाने के लिए एक बर फे से आपका बहुत बहुत शुक्रिया तो मास्तिदिदात्री को कैसे प्रसंद करना है, उनके लिए कैसे हवन करना है और कितना चोटे-चोटे उपायों के जरिये मा को प्रसंद करना आसान है यह आपको बताया शैलिंदर पार्णेजी ने इसी के साथ हमारी स्कास पेशकष में बस इतना ही नमस्कार